आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है मान, मानव आनुवंशिकी में वंशावली अध्ययन के कोई दो उपयोग लिखिए। आइए जानते हैं वंशावली अध्ययन और मानव आनुवंशिकी होते क्या हैं, इसके प्रयोग क्या होते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मानव आनुवंशिकी पे। आनुवंशिकी, मानव आनुवंशिकी क्या होती है दोस्तों? मानव में उपस्थित, मानव में उपस्थित उपस्थित आनुवंशिक पदार्थों का, आनुवंशिक पदार्थों तथा का तथा उसके महत्व का अध्ययन, उसके कार्यों व महत्व का अध्ययन। तो ये क्या कहलाता है? महत्व का अध्ययन जो होता है दोस्तों, अध्ययन वो क्या कहलाता है? ह्यूमन जेनेटिक या मानव आनुवंशिक कहलाता है, आनुवंशिकी। तो ये कहलाता है दोस्तों मानव आनुवंशिकी कहलाता है। उसमें कार्यों का अध्ययन, उससे उपस्थित आनुवंशिक पदार्थों में जो है महत्व का, उसके कार्यों का अध्ययन जो है मानव आनुवंशिकी कहलाता है। अब दूसरी बात करते हैं हम लोग जो है किसकी, आनुवंशिकी की, वंशावली की। वंशावली, वंशावली का मतलब जानते हो क्या दोस्तों? इसका मतलब होता है कि जो है मानव के, मानव के सभी लक्षण, लक्षण सभी आनुवंशिक लक्षण से लक्षण क्या होते हैं दोस्तों? आनुवंशिक लक्षण एक जात से, जाति से या एक पीढ़ी से, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित या पीढ़ी दर पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी में या पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होते हैं? स्थानांतरण को, स्थानांतरण को, को ही क्या कहते हैं? वंशावली कहते हैं। वंशावली क्या? तो वंशावली क्या कहते हैं दोस्तों? मानव में क्या होता है, एक जो है मानव में मानव में अनुवांशिक मतलब पदार्थ जो सभी लक्षण होते हैं, अनुवांशिक लक्षण होते हैं, जो उसके माता पिता से उसके बच्चे में, उसके बच्चों से उनके बच्चे में, मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी जो होता है वो स्थानांतरित होता रहता है, जाता रहता है, ट्रांसफर होता रहता है। इसी को क्या कहते हैं दोस्तों, वंशावली कहते हैं, वंशावली इसी को कहते हैं दोस्तों। कि एक मतलब कि एक लक्षण जो है, जो आपके लक्षण है वो आपके बच्चे में हो और उसका लक्षण वो लक्षण उसके बच्चे में, तो यही जो है मानव के सभी आनुवांशिक लक्षण जो होते हैं ये क्या होते हैं, ये बाह्य तथा आंतरिक लक्षण दोनों एक दूसरे मतलब पूरी पीढ़ी में ट्रांसफर होते रहते हैं, जाते रहते हैं पीढ़ी दर पीढ़ी, तो उन्हें क्या कहते हैं, वंशावली कहते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे दिया गया वंशावली के दो फायदे, तो हम यहाँ पे आपको बात करते हैं। सबसे पहला फायदा क्या होता है, जो है किसी मतलब कि सबसे पूर्वजों की पहचान में, पूर्वजों की पहचान में, पहचान में सबसे, और किसमें दोस्तों, और किसमें होता है दोस्तों, जो है फैमिली की पहचान में, किसी की फैमिली व माता पिता की पहचान में, माता पिता को पहचानने के लिए, पहचानने, मान लीजिए किसी के माता पिता खो गए हैं, उसको पहचानने के लिए ही जेनेटिक इंजीनियरिंग का प्रयोग किया जाता है, डीएनए टेस्टिंग का, पहचानने, पहचानने में। और किसमें प्रयोग होता है दोस्तों, जो है फिंगरप्रिंट में, फिंगरप्रिंट में, फिंगरप्रिंट मतलब अपराधों को पकड़ने में, अपराधों को पकड़ने के लिए डीएनए टेस्टिंग कराई जाती है दोस्तों, अपराधों को पकड़ने के लिए डीएनए फिंगरप्रिंट में, डीएनए फिंगरप्रिंट में अपराधों को पकड़ने में। और किसमें दोस्तों, और किसमें होता है, स्टेम सेल में, स्टेम सेल को बनाने में, मतलब स्टेम सेल क्या होती है दोस्तों, ये सेल ऐसी सेल होती है जिनसे किसी ऑर्गन को दोबारा जो है वो प्रत्यारोपित किया जा सकता है, मतलब किसी, किसी शरीर के अंग को, अंग को जो है फिर से, फिर से उगा सकते हैं, सकते हैं या, या बीमारी खत्म कर सकते हैं। तो स्टेम सेल से क्या होता है दोस्तों, वो जो है किसी भी शरीर के भाग को उगा सकते हैं हम लोग, और या जो है किसी भी बीमारी को ख़त्म कर सकते हैं। बहुत सारी बीमारियां जो है स्टेम सेल से ख़त्म होती है। और क्या दोस्तों होता है दोस्तों, इसका क्लोनिंग में, सबसे आपने क्लोनिंग में, एक एक ही एक ही प्रजाति के जीवों को या एक ही मनुष्य को दूसरा बना देना, दूसरा रूप दे देना दोस्तों। सबसे पहले क्लोनिंग जो हुई थी वो एक भेड़ की हुई थी दोस्तों, जिसका नाम था जो है डॉली भेड़, डॉली भेड़ क्लोनिंग क्लोनिंग में तो जो है सेम उसी की तरह बना देना, इसे कहते हैं क्लोनिंग। तो दोस्तों वंशावली का उपयोग कहाँ कहाँ होता है दोस्तों? इन सब जगहों पे होता है। धन्यवाद दोस्तों।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।